साल 1976 में देश के अंदर एक ऐसा कानून पास किया गया जिसका नाम था urban land ceiling act. इस एक्ट को बनाया गया था लोगों के अंदर इक्विटेबल लैंड डिस्ट्रीब्यूशन लाने के लिए, लेकिन आज हमारे देश की जो प्लानिंग खराब है कई सारे शहरों के अंदर, जो हमें इलीगल इंक्रोचमेंट नजर आता है, रोड्स का नेटवर्क खराब नजर आता है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बेकार नजर आता है, उसके पीछे ये कानून बहुत हद तक जिम्मेदार है। कई स्टेट्स के अंदर इसने जो है बहुत ज्यादा नुकसान किया। और अगर इसका प्रूफ देखने की अगर हम कोशिश करें तो अगर आप कोई भी शहर का बहुत पुराना वीडियो जाकर देखने की कोशिश करते हो, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, अगर आप आज़ादी के समय के वीडियोस जाके देखते हो तो आपको एक चीज़ इसके अंदर कॉमन नजर आएगी। चाहे उस जमाने के अंदर पॉवर्टी थी, ऑटोमोबाइल्स रोड्स पर कम थे, लेकिन शहर साफ थे, इलीगल इंक्रोचमेंट सबको नजर नहीं आते थे, सड़कें जो है समय के हिसाब से दुनिया के कंपटीशन में ही थी, लेकिन बाद में धीरे धीरे ये खराब हुई और भारत के जो ज़्यादातर शहर है वो आज ग्लोबल कंपटीशन से बहुत पीछे है। तो किस तरीके से urban land ceiling act देश के शहरों को पूरी तरीके से खराब कर चुका है, क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस थे, इसके बारे में आज हम जानेंगे। साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल का जवाब भी हम देखेंगे कि क्या अब इसका कोई सॉल्यूशन निकल सकता है और देश के जो भी शहर है क्या हम उनकी प्लानिंग को रीडेवलप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जो urban land ceiling act था उसका स्टेटमेंट बेसिकली था कि bringing an equitable distribution of land in urban agglomerations to subserve the common good. Basically अगर सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करें तो urban land ceiling act का एम ये था कि जो भी अर्बन एरियाज है, जो शहर वाले एरिया है, वहां पर जो भी जमीन है इसका डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल तरीके से हो। कोई बड़ी पार्टीज, कोई बड़ी प्राइवेट प्लेयर्स, इनको बहुत ज्यादा जमीन एक साथ कंट्रोल करने का मौका ना मिले। और इस कानून के अंदर किया ये गया था कि जो भी बड़ी पार्टीज होती है, कई सारे लोग इंडिविजुअल्स जो होते हैं जिनके पास बहुत पैसा है, वो किसी शहर के अंदर बहुत ज्यादा जमीन अकेले नहीं खरीद सकते थे। गवर्नमेंट को इसकी वजह से उम्मीद ये थी कि जो भी प्राइवेट कंपनीज है, प्राइवेट प्लेयर्स है, वो कोई बहुत बड़ा टेक ओवर अर्बन लैंड्स का नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से जो सप्लाई ऑफ लैंड है वो हमेशा ज़्यादा मौजूद रहेगी, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो परचेज को कंट्रोल कर रहा है और इसकी वजह से जो गरीब लोग हैं उनको ज़मीन खरीदने के लिए अफोर्डेबल प्राइसेस वो मेंटेन कर पाएगी। लेकिन इसके कॉन्सिक्वेंसेज जो पूरी तरीके से उल्टे हुए वो आज देश के अंदर शहरों की प्लानिंग खराब करने के लिए ही जिम्मेदार है। अब समझते कि हुआ क्या, क्योंकि गवर्नमेंट का कहना यह था कि आप बहुत ज़्यादा ज़मीन खरीद नहीं सकते, तो जो प्राइवेट प्लेयर्स इनिशियल शहरों के अंदर डेवलपमेंट का काम कर सकते थे उन्हें कभी मौका मिला ही नहीं। शहरों के अंदर बड़े लैंड पार्सल्स होने के बावजूद कोई बहुत बड़ी अच्छी टाउनशिप, कोई बहुत बड़े office parks, IT parks, in fact health care facilities, universities, इन जैसे चीज़ों को प्राइवेट कंपनीज कभी भी 1976 के बाद में एस्टेब्लिश कर ही नहीं पाई, क्योंकि उतनी ज़मीन उन्हें लेना परमिसिबल था ही नहीं। कुछ कुछ एग्जेम्पशंस दिए जाते थे। इसके अंदर एक प्रोविजन था जहां पर कंपनीज एग्जेम्पशंस ले सकती थी उनके गवर्नमेंट से बहुत बड़े लैंड पार्सल्स को एक्वायर करने के लिए, लेकिन ये बहुत ही ज्यादा रेयर हुआ करता था और कई सौ डेवलपर्स में से एक या दो डेवलपर्स को ही परमिशन मिलती थी कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनाने के लिए, जिसकी वजह से ज्यादातर शहरों के अंदर छोटे छोटे बहुत कम लैंड पार्सल्स पर ही प्रोजेक्ट बनाने पड़े और कभी भी कोई अच्छा इंफ्रा हमें एक जगह पे डेवलप होता नहीं नजर आया, स्पेशली उस समय में जब अर्बन एरियाज में लैंड एक्चुअल में अवेलेबल था।
दूसरा कॉन्सिक्वेंस इसका ये हुआ कि गवर्नमेंट की उम्मीद ये थी कि वो सप्लाई ऑफ लैंड को अगर कंट्रोल करेंगे पर पार्टी के हिसाब से तो फिर उसकी प्राइस को कंट्रोल किया जा सकेगा, लेकिन उसका उल्टा हुआ। गवर्नमेंट बड़े बड़े हिस्से ऑफ लैंड शहरों के अंदर कंट्रोल करने लगी, जिसकी वजह से जो अवेलेबल लैंड था वो फिजिकली ज्यादा होने के बावजूद अवेलेबल टू परचेज के हिसाब से कम हो गया था, और इसकी वजह से जो सप्लाई है वो तो कम रही लेकिन डिमांड ज्यादा बढ़ गई, और जो शहरों के अंदर जमीनों की संख्या है वो कंपैरेटिवली ज्यादा बढ़ी जितनी उम्मीद थी उससे, और गरीबों के लिए वो कभी भी अफोर्डेबल नहीं बनी। और जो भी छोटा मोटा लैंड पार्सल जो है वो दूसरे कंपनीज ने खरीद लिया, वहां पर बहुत लिमिटेड डेवलपमेंट हुआ। थर्ड इशू आप कह सकते हो या इनकॉम्पिटेंसी की वजह से ये आया कि गवर्नमेंट ने ये भी कहा था कि अगर बहुत बड़े वास्ट पीसेस ऑफ लैंड अगर गवर्नमेंट कंट्रोल करती है शहरों में तो वहां का डेवलपमेंट वो करेगी, लेकिन मैक्सिमम स्टेट्स के अंदर जहां पर ये चीज इंप्लीमेंट की गई वहां पर गवर्नमेंट के बहुत बड़े बड़े लैंड को ठीक से कंट्रोल नहीं किया गया, जो सेल तो हो सकता था नहीं। वहां पर गवर्नमेंट से उम्मीद थी कि वो खुद का इंफ्रा डेवलप करेंगे, लेकिन कभी ऐसा किया नहीं गया, लेकिन वहां पर इलीगल इंक्रोचमेंट्स बन गए। कई बार गवर्नमेंट के द्वारा इस लैंड का मिसयूज किया गया, ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाए गए जो कि किसी के इस्तेमाल में नहीं आ पाए। और देश के कई शहरों के अंदर अगर आप आज भी देखते हो तो आपको ऐसी चीजें नजर आएगी कि किसी शहर के बहुत ज्यादा डेंस एरिया में एक बहुत बड़ा पीस ऑफ लैंड, कई बार एकर्स ऑफ लैंड जो है वो ऐसे ही खाली पड़ा नजर आएगा, वहां पे कोई डेवलपमेंट नहीं होता है, उसका सेल भी नहीं होता है, किसी प्राइवेट कंपनी को वहां पे डेवलपमेंट करने दिया नहीं जाता है, और या तो वहां पे गवर्नमेंट कुछ करता नहीं है या फिर वहां पर इलीगल एनक्रोचमेंट जो है वो सेटल हो जाता है। स्पेसिफिकली महाराष्ट्र की अगर हम बात करें और गुजरात की बात करें तो ये दो स्टेट बिगेस्ट अफेक्टेड स्टेट्स थे इस land ceiling act की वजह से, जहां पर इसके वजह से कभी भी चीजें ठीक से डेवलप नहीं हो पाई। तीस साल के अंदर देश की प्लानिंग इतनी खराब हुई नाइनटीन सेवेंटीज से लेकर नाइनटीन नाइंटीज़ के बीच में कि साल नाइनटीन नाइंटी नाइन तक इस एक्ट की वजह से जो भी नेगेटिव चीजें हुई थी उसे रियलाइज कर लिया गया था, और गुजरात में थर्टीएथ मार्च नाइनटीन नाइंटी नाइन को इस एक्ट को रिपील किया गया। इसके बाद में एक एक करके ये स्टेट्स जो है वो इस लैंड एक्ट को निकालना शुरू कर दिए, और अभी जो है मैक्सिमम स्टेट्स इस लैंड एक्ट के अंदर नहीं आते। जितने भी आप बड़े प्रोजेक्ट आजकल शहरों के अंदर देखते हो, जो मेट्रो प्रोजेक्ट्स है, पोर्ट प्रोजेक्ट्स है, अगर हम मुंबई के बीकेसी की बात करें तो ये प्रोजेक्ट जो है वो इसलिए बन पाया क्योंकि जो land ceiling act था वो नहीं था और क्लियरेंसेस मिलना पॉसिबल था। अगर ये चीजें नाइनटीन सेवेंटीज से होने लगती तो ये बात सच है कि बहुत ज्यादा हमें प्राइवेट डेवलपमेंट देखने के लिए मिलता, लेकिन वो ज्यादा बेहतर प्लानिंग के साथ में देखने के लिए मिलता। और जैसे आज के डेट में हम कई बार ये बात करते हैं कि किसी शहर का कोई इंडस्ट्रियल एरिया, कोई आईटी एरिया, कोई आईटी पार्क काफी अच्छे तरीके से डेवलप्ड है, वैसा ही हमें ज्यादातर शहर डेवलप होता हुआ नजर आता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस एक्ट की वजह से वो नहीं हो पाया जब समय था तब। समझने की कोशिश करते हैं कि इसका कोई अभी सॉल्यूशन है भी या नहीं। इसके पहले मैं आप लोगों को एक चीज फिर से याद दिलाना चाहूंगा। कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि देश के शहरों की प्लानिंग क्यों खराब है, और उसके अंदर भी मैंने कुछ फैक्टर्स इंक्लूड किए थे। तो ये जो urban land ceiling act है ये हमारे पिछले चालीस साल के हिस्ट्री में प्लानिंग खराब करने के लिए तो है ही रिस्पॉन्सिबल, लेकिन इसके अलावा भी कुछ फैक्टर्स जो है उसको पहले हम समझ लेते हैं। पहली बात यह है कि देश के अंदर अगर हम स्ट्रीट लेआउट की बात करें, पुराने सड़कों के हिसाब से बनाए गए शहरों की बात करें, तो हमारे देश के अंदर जो सड़कें हैं वो 90 डिग्री इंटरसेक्शन पर नहीं मिलती, कई जगहों पर बहुत नैरो होती है, स्पेशली पुराने एरियाज के अंदर, और कास्ट की सबसे नई बनी ऐसा भी आप कह सकते हो। ये जो है वो इस land ceiling act की वजह से नहीं है, वो इसके लिए है क्योंकि हिस्टोरिकली हमारे देश के अंदर जो भी शहर है वो छोटे छोटे गाँवों से शुरू हुए थे, हजारों साल वो पुराने जगह है जिनके लिए ऑटोमोबाइल कभी डिजाइन के अंदर कंसिडर किया ही नहीं गया था, जिसके कारण हमारे देश के शहर ये बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंट है गाड़ियाँ और रोड नेटवर्क के हिसाब से। दूसरा जो रीज़न निकल के आया था उस वीडियो के अंदर वो ये था कि प्लानिंग के हिसाब से हमारे देश के अंदर वेस्ट से कंपैरेटिवली कम पैसे थे। इसके बाद में हमारे देश के अंदर एक बहुत इशू ये था कि देश के अंदर कभी भी आज के डेट तक भी अच्छे से रूल्स बने ही नहीं city प्लानिंग जोनिंग के हिसाब से। अगर हम आज के डेट में भी देखें तो पिछले साल जो है देश के अंदर सिर्फ आठ अर्बन प्लानर्स जो है वो आईआईटी से ग्रेजुएट हुए, यानी आज भी अर्बन प्लानिंग देश के अंदर कोई बड़ा सब्जेक्ट नहीं है। जो देश की सरकारें हैं अलग अलग लेवल पे वो भी अर्बन प्लानिंग को ज़्यादा ध्यान में नहीं रखती। अगर हम कुछ वेस्टर्न देशों की बात करें तो commercial zone, industrial zone, single housing home, multiple housing home, reserve space for parks, schools, hospitals, open green areas, इन चीज़ों को जो है बहुत अच्छे से स्ट्रिक्टली प्लान किया जाता है। लेकिन भारत के अंदर इसके कानून सेंट्रल लेवल पे भी नहीं लिखे गए हैं, लिखे गए तो काफ़ी लिमिटेड है। और ये प्लानिंग न होना भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि देश के अंदर की प्लानिंग के अंदर एक डिसिप्लिन नहीं है, ऐसा आप कह सकते हो। लेकिन पर्सनल लाइफ के अंदर अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी बन सकता है। और इसी के लिए the one page financial plan ये बुक समरी हिंदी में सुन सकते हो कुकू एफएम के ऊपर, एक ऐसा वन स्टॉप सोल्यूशन जहां पर आपको हजारों हाई क्वालिटी ऑडियो बुक्स सुनने के लिए मिलेंगे। आपके समय को प्रोडक्टिवली इस्तेमाल करने के लिए कुकू एफएम का इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आप अभी कुकू एफएम के प्रीमियम सब्सक्रिप्शन को सब्सक्राइब करते हो तो आपको स्पेशल 50% का डिस्काउंट मिल सकता है PT50 इस Coupon code का इस्तेमाल करते हुए, जिसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो करना होगा। तो अभी नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें, कुकू एफएम के प्रीमियम सब्सक्रिप्शन को सब्सक्राइब करें और PT50 इस कोड को इस्तेमाल करना ना भूलना। याद ये रखना है कि ये सिर्फ पहले 50 यूजर्स के लिए वैलिड होगा, तो जल्द से जल्द लिंक पर क्लिक करें। अब फाइनली ये समझ लेते हैं कि हम एज इंडियंस कर क्या सकते हैं शहरों की प्लानिंग बेहतर बनाने के लिए। पहला ये है कि हम जो है एक लॉन्ग टर्म चेंज के लिए एम कर सकते हैं। देश के अंदर जो इशू बन गया है अर्बन प्लानिंग के हिसाब से वो आज के डेट में इतना खराब है कि अर्जेंसी में कोई चीज़ कर पाना बहुत डिफिकल्ट है। शहर के बड़े बड़े हिस्सों को गिरा कर हम वहाँ पे नई चीज़ें नहीं बना सकते। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छे जोनिंग लॉज बनाए जाए, रूल्स एंड रेगुलेशंस को अच्छा रखा जाए, जहाँ पे प्राइवेट लोगों को भी काम करने का मौका मिले, साथ साथ गवर्नमेंट जो है वो ओवर पावर ना हो जाए कोई, इसके लिए कंट्रोल भी रखे, तो लॉन्ग टर्म में आने वाले 50 से 60 साल में धीरे धीरे शहरों की प्लानिंग हमें ऑटोमेटिकली बेहतर हुए नजर आएगी। और ये ऑलरेडी कुछ हिस्सों के अंदर देखा भी जा रहा है। देश के डिसिप्लिन को बेहतर करना, ये एक ऐसा पॉइंट है जिसके ऊपर मैंने पिछले वीडियो में भी फोकस किया था। एक एग्जाम्पल के साथ में समझने की कोशिश करता है। यूरोप में जो कई सारे देश है, अगर अब हम यूके की बात करें जहाँ पर लंदन जैसे शहर है, फ्रांस की अगर हम बात करें जहाँ पर पेरिस जैसे शहर है, इटली जैसे देशों की बात करें जहाँ पर रोम जैसे शहर है, ये कुछ ऐसे शहर है जो हमारे देश के ही कुछ शहरों जिससे हम कंपेयर कर सकते हैं कि हज़ारों साल वो पुराने हैं। वहाँ पे भी जो इंटरनल city वाले हिस्से हैं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंजेशन है। अब एक बात सच है कि इन शहरों को ऑप्शन मिला था वर्ल्ड वॉर टू के बाद में पूरी तरीके से नए रीडेवलपमेंट का, क्योंकि ये पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गई थी, लेकिन फिर भी इनकी जो स्ट्रीट लेआउट्स है, जो स्ट्रीट्स की विथ है, वो आज के डेट में भी हमारे देश के कई शहरों की तरह बहुत छोटी है। लेकिन ये बेहतर इसके लिए नजर आती है क्योंकि यहाँ पर कई चीज़ों को अप्लाई किया गया है। शहरों को जो है, जो भी अवेलेबिलिटी है फिलहाल के प्लानिंग के हिसाब से, उसके हिसाब से ढाला गया है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लंदन की बात करें तो यहाँ पर कई सारे नैरो सड़कों के ऊपर एक काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड वन वे सिस्टम लगाया गया है, यानी कि जो शहर के इंटरनल एरियाज है वहाँ पर रोड्स को सिर्फ और सिर्फ वन वे में ही इस्तेमाल किया जा सकता है और सारी रोड्स को इसी तरीके से डिजाइन किया गया है जो कि कंजेशन को कम करने में बहुत मदद करते हैं। कई एरियाज को सिर्फ और सिर्फ पेडेस्ट्राइज कर दिया गया है, यानी वहाँ पर सिर्फ पैदल जाया जा सकता है। पार्किंग, एनक्रोचमेंट, इन जैसी चीजों पर काफी स्ट्रिक्ट लॉस है। अब भारत के अंदर इन चीजों को इंप्लीमेंट कर पाना कितना आसान या डिफिकल्ट होगा ये आप सब समझते होंगे, लेकिन one of the biggest reasons Bharat के अंदर प्लानिंग खराब होने का ये है कि शहर का लेआउट इतना खराब ना होने के बावजूद लोग जो है उसका यूज जो है एफिशिएंटली नहीं कर पाते, अच्छे तरीके से नहीं करते। लेकिन अगर ये डिसिप्लिन किसी तरीके से हम लाने में सक्सेसफुल रहे तो आज जो शहर हमें नजर आते हैं, मे बी उनका प्लानिंग चेंज ना हो, लेकिन जो प्लानिंग है उसके हिसाब से उनका इस्तेमाल हमें ज़्यादा अच्छे से होते हुए नजर आएगा। फाइनली कुछ चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं इन सॉल्यूशंस के अंदर। पहली बात, हम डेमोक्रेसी में रहते हैं, इसके लिए देश के किसी भी शहर के अंदर ड्रास्टिक चेंजेस हमें नज़र नहीं आएंगे। ऐसा नहीं होने वाला है कि मुंबई के अंदर जितने भी लीगल इंक्रोचमेंट्स है वो एक या दो महीनों के अंदर तोड़ फोड़ कर नई चीज़ें वहाँ पर बनेगी। हम एक डेमोक्रेसी में रहते हैं, गवर्नमेंट जो है वो इन इंक्रोचमेंट्स को लीगलाइज करते रही है और उनके पास में भी राइट्स होता है, जिसके वजह से ऐसा कोई स्टेप ले पाना ना लीगली पॉसिबल है ना मॉरली सही होगा। इसके बाद में दिक्कत यह आती है कि कोई चीज़ अगर पहली बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है तो उसको उसके बाद में रिपेयर करना ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। और सेम चीज़ देश के शहरों के साथ में भी हुई है, जिसके कारण कहीं ना कहीं वेट एंड वॉच का सिचुएशन भी भारत के सामने आ जाता है। फाइनली एक बहुत बड़ा इशू ये है कि हमारे देश के अंदर जो सेंट्रल प्लानिंग है वो इतनी ज़्यादा शहरों के डिज़ाइन को डिक्टेट नहीं कर सकती। फिलहाल अगर हम यूएसए शहरों की बात करें तो वहाँ पर सेंट्रल और स्टेट दोनों लेवल पे जो है प्लानिंग शहरों की डिज़ाइन की जाती है, लेकिन भारत में ऐसा नहीं हो सकता है। इनफैक्ट अगर सेंट्रल गवर्नमेंट बोलती भी है कि ऐसा ऐसा करो तो वो हमेशा स्टेट गवर्नमेंट फॉलो करेगी लीगली, वो हम श्योरिटी के साथ में नहीं कह सकते। जो गवर्नमेंट कहे उसको ईजिली डिनाई किया जा सकता है और अपने हिसाब से काम किया जा सकता है, और इन चीज़ों पर रेगुलेशंस लाने की काफ़ी स्ट्रिक्ट ज़रूरत है और इस तरीके से देश के अंदर की प्लानिंग बेहतर बन सकती है। आपको मैं फिर से एक बार याद दिलाना चाहूँगा कि आप कुकू एफएम के प्रीमियम सब्सक्रिप्शन को सब्सक्राइब करते हुए आप अपने समय को ज़्यादा प्रोडक्टिवली इस्तेमाल कर सकते हो। तो दिए गए लिंक को जरूर क्लिक करें जो डिस्क्रिप्शन में है, PT50 कोड का इस्तेमाल करें। याद ही रखना है कि 50 यूजर्स के लिए वैलिड होगा। और मिलेंगे अगले वीडियो में।